नमस्कार दोस्तों इस विडियो सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम जिस विशय को सीखने जा रहे हैं वह है संत्रिप्त और असंत्रिप्त कार्बन यौगिक तो बच्चों इस से पहले कि हम अपनी चर्चा आगे बढ़ाएं हमें पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन और कार्बन से बना एक यौगिक हाइड्रो कार्बन कहलाता है और ये हाइड्रो कार्बन दो प्रकार के होते हैं संत्रिप्त हाइड्रो कार्बन और असंत्रिप्त बचों, सबसे पहले हम संत्रिप्त हाइड्रोकार्बन के बारे में चर्चा करेंगे। उन्हें अलकेन भी कहा जाता है। हाइड्रो कार्बन जिसमें कार्बन परमानू केवल एकल बंद से जुड़े होते हैं। उन्हें संत्रिप्त हाइड्रो कार्बन कहा जाता है। इसे अलकेन भी कहा जाता है। इस प्रकार हाइड्रोकारबन जैसे मिथेन, इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन को अलकेन कहते हैं इन सभी संत्रिप्त हाइड्रोकारबन के नाम एन के साथ समाप्त होते हैं संत्रिप्त हाइड्रोकारबन या अलकेन का सामान्य सूत्र इस प्रकार लिखा जाता है CNH2N plus 2 जहां N कार्बन पर्मानुओं की संख्या है चलिए, अब उदाहरणों की साहता से संत्रिप्त हाइडरोकार्बन पर चर्चा करें यदि एक अलकेन के अनू में एक कार्बन पर्मानू होता है जब N एक के बराबर होता है सामान्य सूत्र के अनूसार इसका योगिक सूत्र CH4 बन जाता है जिसे हम मीथेन कहते हैं इसी तरह यदि हम N दो के बराबर लेते हैं तो हम इथेन प्राप्त करते हैं ये संत्रिप्त हाइडरोकार्बन सामान्य रूप से बहुत अभिक्रियाशील नहीं होते हैं यानि ये काफी कम अभिक्रियाशील होते हैं एक हाइडरोकार्बन जिसमें दो कार्बन परमानू एक दुई आबंध या त्रि आबंध से जुड़े होते हैं वो एक असंत्रिप्त हाइडरोकार्बन कहलाता है इथेन और इथाइन दो महत्वपूर्ण हाइड्रोकार्बन है क्योंकि इथेन में द्वियाबंध होता है और इथाइन में एक त्रियाबंध होता है दो कार्बन पर्माणूओं के बीच दो जोड़े इलेक्ट्रोनों को साज़ा करके एक द्वियाबंध बनाया जाता है जबकि दो कार्बन पर्माणूओं के बीच तीन जोड़े इलेक्ट्रोनों के साज़ा करण से एक त्रियाबंध बनता है असंत्रिप्ट हाइड्रोकार्बन क्रैकिंग नामक प्रक्रिया द्वारा ज्यादतर पेट्रोलियम से प्राप्त किये जाते हैं असंत्रिप्ट हाइड्रोकार्बन दो प्रकार के होते हैं एक दुई आबंध हाइड्रोकार्बन को अलकीन भी कहा जाता है दो त्री आबंद हाईडोकार्बन को एलकाइन भी कहा जाता है अब हम प्रत्येक के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे एक असंत्रिप्त हाईडोकार्बन जिसमें दो कार्बन परमाणू एक दुई आबंद से जुड़े होते हैं वह एलकीन कहलाता है इन आलकीन में दो कार्बन परमाणूओं के बीच दुई आबंद होता है जो दो जोड़े इलेक्ट्रोनों के साजाकरण से बनता है इथीन, C2H4 और प्रोपीन, C3H6 दो अलग-अलकीन हैं क्यों? क्योंकि उनमें दो कार्बन परमाणूं के बीच द्वियाबंध होता है। यहां एक दिल्चस्प तत्य है। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि केवल एक कार्बन परमाणूं होने पर कोई आलकीन नहीं हो सकता है। एक आलकीन का सामान्य सूत्र CnH2N है, जहां N उस अणू में कार्बन परमाणूं की संख्या है। चलो, एक उदाहरन लेते हैं। एक, यदि किसी आलकीन के अणू में दो कार्बन परमाणूं हैं, तो N दो के बराबर है और इसका आनूइक सूत्र C2H4 होगा। दो, इसी तरह, जब N तीन के बराबर है, तो हमें प्रोपीन मिलेगा। सबसे सरल अलकीन इथीन है, और इसका सामान्य नाम इथलीन है। आए, अब अलकाइन के बारे में चर्चा करते हैं। ये असंत्रिप्त हाइड्रोकार्बन हैं, जिसमें दो कार्बन परमानूं त्री आबंध द्वारा जोड़े होते हैं। इस प्रकार अलकाइन में कार्बन परमानूं के बीच त्री आबंध होता है, जो तीन जोड़े इलेक्ट्रोनों के साजाकरण से बनता है। इथाइन और प्रोपाइन अलकाइन होते हैं, क्योंकि उनमें दो कार्बन परमानूं के बीच एक त्री आबंध होता है। इसके अलावा एक और आश्चर्य जनक तत्य ये है कि केवल एक कार्बन परमाणू होने पर कोई अलकाइन नहीं हो सकता है अलकाइन का सामान्य सूत्र CnH2n-2 है जहां N अलकाइन के एक अनू में कार्बन परमाणू की संख्या है उदाहरणों की मदद से इसकी चर्चा करते हैं एक यदि किसी अलकाइन के अनू में दो कार्बन परमाणू है तो N दो के बराबर है इसका सूत्र C2H2 होगा जोकी इथाइन है दो इसी तरह अगर हम N तीन के बराबर लेते हैं तो हमें प्रोपाइन मिलेगा सबसे सरल अलकाइन इथाइन है जिसका सूत्र C2H2 है और इसका सामान्य नाम असेटलीन है साथ ही बच्चों आपको पता होना चाहिए कि संत्रिप्त हाइडरोकार्बन की तुलना में असंत्रिप्त हाइडरोकार्बन अधिक रियाशील होते हैं दूसरे शब्दों में अलकीन और अलकाइन अलकेन की तुलना में रासाइन एक रूप से अधिक रियाशील हैं दो कार्बन वाले अलकेन को इथेन कहा जाता है और दो कार्बन परमानुओं वाले अलकाइन को इथाइन कहा जाता है ये सभी योगेक सहसयोजक अनु हैं जो विभिन परमानुओं के बीच इलेक्ट्रोनों के साजाकरण से बनते हैं झाल झाल